असलाम लेकूम वेलकम बैक टो माई चैनल तरप खान विलॉग्स आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे अलहम्दुलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अभी तकरीबान रात के साड़े दस बज रहे हैं और मैंने आज डिनर आठ बजी बना लिया था अलحम्दुलिलला हम सब ने कर लिया था और अँन एक काम रहे जाता है किचन समेटने का सारे बरतन मैंने वाश कर लिये थे और अभी वो ड्राइ हो चुके हैं तो मैंने सोचा सोने से पहले सारे बरतन बरतनों को कैबनेट्स में लगा दूँ क्योंकि गर्मी या बरसात का मौसम जब आता है ना तो ये चिपक लियां हश्रात सारे बाहर निकलते हैं तो बरतन रात को मैं बाहर बिल्कुल भी नी छोड़ती सारे के सारे मैं कैबनेट्स में डॉर्ज में रखती हूं और उसके बाद ही फिर मुझे सकून आता है अच्छा कल की वीडियो पर मेरे दो तीन व्योर्स ने कॉमेंट किया था कि आप डिश व हेल्पर है वही उनके बरतन वॉष करती है लेकिन अगर कभी हेल्पर चुटी कर जाए तो आप बिलीव करें मेरी बहन डिश वॉशर घर में होते हुए भी डिश वॉशर में बरतन नहीं धूती क्योंके डिश वॉशर में बरतन दोना इसलफ एक इतना टाइम टेकिंग प् तो भाई हम तो पाकिस्तानी देसी लोग हैं इतना टाइम उस पर जाया करना है तो सिंक के नीचे खड़े खड़े जल्दी जल्दी दो हात मारो और सारे बतन धोले बंदा ना तो हेलपर्स तो चुटी करती ही रहती है ये तो एक बड़ी कॉमन बात है अब अगर मुकदस बाई किया है ना ही फ्यूचर में मेरा बाई करने का कोई प्लैन है आज मैं बनाऊंगी अचार गोश्ट और मैं नैशनल अचार गोश्ट के मसाले से बनाऊंगी जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वैसे वैसे गर्मी भी बहुत जादा बढ़ती जा रही है अभी देखें यहां पैटियों में हमने यह ग्रीन कपड़ा भी लगाया हूँ है और यह हमारे गर की वही दैसी जगह है जहां पर धूप और हीट बिलकुल कम से कम आती है इसलिए हमने अपने पैरोट्स को यहां रखा हुए है लेकिन मैं दो मिनट के लिए भी यहां जाती हूँ ना जब पैरोट्स को बाजर और पानी डालने के लिए तो बिलीव यू मी के मुझसे यहां पर खड़ा नहीं हूआ जाता है इतनी ज़्यादा बढ़ गई है अच्छा तो अभी मैं आ गई है अपने वाश्रों में यहां से मैं उठाओंगी कुछ शैंपू और कंडिशनर आप लोगों को रिवियू दूँगी भई मुझे बहुत अच्छा लगता है नए नए अच्छे अच्छे महंगे महंगे शैंपू और मास्क्स और कंडिशनर यूज करना अभी यह जो शैंपू मेरे हाथ में यह 5000 का शैंपू है और यह मास्क भी इसका 5000 का है यह शैंपू और मास्क मुझे इसलिए यूज करना पड़ता है क्योंके कभी मैंने बालों में एक्स्टेंसो कराया होता है कभी कैरटिन कराई होती है तो उसके बाद हमें प आपके बाल रूखे पीके हैं, बेजान हैं और वाश करने के बाद ऐसा लगता है ना जैसे बालों में बंप भड़ गया हो इतने ज़्यादा ड्राइ और बिटल हैं तो मैं आज आपको एक बहुत ही अच्छे शैंपू और मास सौरी कंडिशनर के बारे में बताऊंगी यह देखें जी, यह है लॉरियल का अलवाइव 6 ओयल नरिश्मेंट यह बहुत ही अच्छा शैंपू है और इसका कंडिशनर भी बहुत ही अच्छा है महंगा भी नहीं है, अफोडेबल है मैंने यहां पर इसकी बड़ी बॉटल ली हुई है यह बड़ी बॉटल जो है, इसकी I think 750 की है और इसका जो कंडिशनर है वो भी कोई महंगा नहीं है 350 या 400 का इसका कंडिशनर है अगर आप शैंपू की छोटी बॉटल लेंगे तो वो फिर और ज्यादा उसकी प्राइस कम हो जाती है लेकिन बहुत ही यार मज़े का शैंपू और कंडिशनर है लेकिन बहुत सारे लोगों को यह गलत फहमी है कि बालों के तूटने बे जान होने में शैंपू का कोई रोल नहीं होता नहीं ऐसा नहीं है शैंपू का वाकई ही एक मेजर रोल होता है बालों के तूटने और गिरने में हाँ बहुत सारे लोगों को इंटरनल इशूज होते हैं जिनकी वज़ासे उनका हेर फॉल हो रहा होता है तो वो क्या करते हैं अपना सारा फोकस सिर्फ शैंपू और कंडिशनर और मास्क पर लगा देते हैं और जो उनके इंटरनल जो उनकी बॉड़ी में मसले चल रहे होते हैं उनकी तरफ वो नोटिस ही नहीं करते तो आप लोग सबसे पहले इंटरनल जो आपके प्रॉब्लम्स है ना प्लस टेंशन और एंग्जाइटी की वज़ा से भी हेर फॉल होता है और वो लोग जो तरह तरह के शैंपू यूज करते रहते हैं बगएर किसी तहकी के कोई भी शैंपू मिल गया कहीं से भी मिल गया किसी ने गिफ्ट दे दिया होता है ना कि जैसे बहुत सारी हमारी यूट्यूबर्स हैं कि उनको पी आर पैकेज़स में बहुत सारे शैंपू कंडिशनर्स मास्क मिलते हैं तो वो आप लोगों को भी रेकिमेंट करती रहती हैं तो बगएर किसी तहकी के कोई भी शैंपू कंडिशनर या मास्क यूज़ ना किया करें क्योंकि यह आपके बालों का मैटर है अच्छा जी अब मैं आ गई थी ड्राइंग रूम में और ड्राइंग रूम से माशालला गार्डन का व्यू इतना अच्छा आता है यार मुझे ग्रीनरी बहुत ज़्यादा पसंद है अच्छा आला की नेमतों में से एक हसीन तरीन नेमत है ग्रीनरी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो जब भी मैं यहाँ आती हो ना मुझे यह अपने गार्डन का मनज़र फिर सामने वाले घरों में भी माशालला ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है उनके भी ट्रीज वगारा नजर आते हैं वो भी मुझे बड़े अच्छे लगते है तो अभी मैं यहाँ पर लेकर बैठी हुई थी अपनी जैंसन की ब्राइटनिंग नाइट केर थोड़े दिनों पहले मैंने आपको बताया था ना कि मैं यह लेकर आई हूँ मैंने बहुत नाइट केर स्किन केर यूज की है लेकिन मुझे यह क्रीम नहीं अच्छी लगी मतलब जब आप कोई ब्राइटनिंग क्रीम यूज कर रहे होते हैं तो सुबह जब उठकर आप अपना फेस वाश करते हैं रात को अपलाई करते हैं लेकिन इसके लावा ना तो स्किन पर कोई फ्रेशनस आती है ना ही इसका कोई और मकसद है अब तो लिटरली मैं पता है क्या करने लग गई हूँ क्योंकि मेरी स्किन जो है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राइ है तो मैं सुबह में भी जब फेस वाश करती हूँ तो मैं इसको सुबह में भी लगा लेती हूँ जब भी फेस वाश करती हूँ जैसे एक बंदा लोशन या कोई मोज़े राइजिंग क्रीम नहीं अपने फेस पर लगा लेता तो बस मैं इसको वही समझ कर लगाती हूँ तरवाइस मेरे हिसाब से बिल्कुल फजूल तरीन ये नाइट ट्रीटमेंट है क्योंकि मुझे फील ये हो रहे है कि ये मुझे ब्राइटनिंग दे ही नहीं रही थोड़ा सा तो नजर आना चाहिए ना यार इससे तो थोड़ा सा भी कुछ नजर नहीं आरा उल्टा मुझे तो अपनी सकिना औरी फेस की डल डल लग रही है तो इसके बारे में आपको बता दिया ये जैंसन की नाइट केर थी और ये साड़े पांच हजार की मैंने ली थी तो साड़े पांच हजार रुपया मैं पानी में रोड कर आ गई हूँ चलें खेर इसी तरह चीजों का पता और आप लोगों को रिवियू भी हम लोग इसी तरह ही देते हैं कि पहले खुद यूज करते हैं और फिर आप तक आगे बात पहुंचाते हैं अच्छा जी तो अब मैं आपके साथ एक बहुत ही इंफरमेटिव चीज़ शेयर करने वाली हूँ आइस क्रीम आइस क्रीम आइ है वो आइस क्रीम से फॉल नहीं होता बहुत सारे लोगों को तो पता होगा लेकिन I hope के काफी लोग भी भी ऐसे हैं जिनको इस बारे में नहीं पता पहले मेरे घर में भी आइस क्रीम बहुत जादा आती थी और इसी तरह से यह आपुद़ जार सा मरे घर में आते थे क्यू दो तीन साल से मेरे घर में पड़े हुए हैं चलें come to the point मैं आपको awareness यह देना चारी थी कि एक्चुली वाल्स ओमोर या यह प्यूरिका की जो आइस क्रीम है या जो भी आइस क्रीम आप लेते हैं एक्चुली यह आइस क्रीम नहीं होती यह frozen dessert होता है अब आइस क्रीम कौन सी ह होती है आइस क्रीम वो होती है जो मिल्क और क्रीम से बनी हुए होती है ठीक है और आइस क्रीम जो भी होगी ना उसके ओपर मेंशन होगा कि यह आइस क्रीम है जैसे अभी मैं यह आपको यहां पर हीको का जार दिखा रही हूँ तो इसके ओपर मेंशन है कि यह आइस क्रीम ह उदर वो जो दो जा रखे हुए आईस क्रीम के वो भी हीको के ही हैं ये भी आईस क्रीम हैं हीको जो कंपनी है ये आईस क्रीम बनाते हैं जबके वाल्स अमोर या ये प्यूरिका के जो ब्रैंड हैं ये आईस क्रीम नहीं बनाते ये सारे फ्रोजन डिजर्ट्स होते हैं आप जब भी मार्केट जाकर वाल्स की, ओमोर की या किसी और ब्रैंड की अगर आप इस तरह से इनका कुछ पी लेते हैं तो इस आर नॉट आइस क्रीम, इस आर फ्रोजन डिजर्ट और यह जो फ्रोजन डिजर्ट होती है यह वेजिटेबल ओयल से बनाई जाती है, इसमें दूद क्रीम इस तरह की कोई भी चीज नहीं होती, अब आइस क्रीम में और फ्रोजन डिजर्ट में फर्किया होता है, फर्किये होता है कि आइस क्रीम आइस क्रीम होती है, और जो फ्रोजन डिजर्ट होता है, यह आपकी सहत के लिए नुकसान दे है, क्योंकि यह एक प्रोसेस्ट चीज हो जाती है, हर प्रोसेस्ट चीज आपकी सेहत के लिए खतरनाक है, बस इस चीज को मार्केट जाएं तो कोशिश करें, आइस क्रीम ही खाएं, फ्रोजन डिजर्ट ना खाएं, बस यह था मेरा आज का व्लॉग, अपना फ्याल रखेगा, आला हाफिज